हेलो दोस्तों, मैं हूं पवन सेंगर और आप सभी का दिल से स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल इंग्लिश लवर्स में। I hope कि आप बहुत अच्छे होंगे और आप लोगों की स्टडी, आप लोगों की प्रिपरेशन बहुत अच्छे से चल रही होगी।
अगर दोस्तों आप लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन दबाना भी मत भूलिएगा, क्योंकि आने वाले जो वीडियोज़ हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट हैं, जिससे आप लोगों को नोटिफिकेशंस मिलते रहें। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं PRONOUN को, और PRONOUN को हिंदी में बोला जाता है सर्वनाम। ऑलराइट, तो पहले सबसे पहले देख लेते हैं इसकी डेफिनेशन को और फिर समझते हैं इसके काइंड्स को। तो डेफिनेशन बोलती है a pronoun is a word that replaces a noun, यानी कि PRONOUN एक ऐसा वर्ड होता है दोस्तों जो नाउन को रिप्लेस करता है, यानी कि नाउन के प्लेस पर यूज होता है। इसी के साथ साथ एक बात और आपके लिए जानना जरूरी है, pronoun is used to avoid repetition of the noun, यानी कि नाउन के रिपीटेशन को भी रोकने का काम दिया गया है PRONOUN को। It means किसी भी सेम सेंटेंस में हम बार-बार नाउन का यूज नहीं कर सकते, right. Noun can start sentence and further, और बाद में उसके बाद हमें क्या लगाना होता है, PRONOUN लगाना होता है। चलिए तो एग्जाम्पल देखते हैं। Arnav is a good boy. Arnav कैसा लड़का है? एक अच्छा लड़का है। Arnav is my best friend. अब देखो यहाँ पे अर्नव ने स्टार्ट किया और आगे फिर अर्नव मिला। तो दोस्तों अर्नव इज अ नाउन, क्या है ये? एक प्रॉपर नाउन है। और दोस्तों एक बार जब आपने नाउन लगा दिया तो दोबारा आपको नहीं लगाना। It mean second वाला जो अर्नव वर्ड है इसको आप रिप्लेस करेंगे ही से, राइट। तो ही दोस्तों यहाँ पे PRONOUN है। तो दोस्तों करेक्ट सेंटेंस बनेगा आप लोगों का, Arnav is a good boy, he is my best friend, right. अब आते हैं काइंड्स ऑफ PRONOUN के बारे में, जान लेते हैं कि कौन-कौन से काइंड्स हैं अपने पास में PRONOUN के और उनका क्या काम है, ये सारी चीज़ें भी डिस्कस करने वाले हैं हम। आइए देख लेते हैं काइंड्स ऑफ PRONOUN को। तो दोस्तों काइंड्स ऑफ PRONOUN की अगर बात करें तो PRONOUN को डिवाइड किया गया है 9 काइंड्स में, यानी कि ओवरऑल PRONOUN के 9 काइंड्स होते हैं। ओके, तो सबसे पहले आता है पर्सनल PRONOUN। तो दोस्तों पर्सनल PRONOUN को हिंदी में बोला जाता है पुरुषवाचक सर्वनाम, राइट। अब इसमें क्या-क्या हम लोग देखते हैं।
इसमें सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट को रखा जाता है, यानी कि जितने भी पर्सनल PRONOUN हैं उन सब में सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट आते हैं। जैसे आई सब्जेक्ट है तो उसका ऑब्जेक्ट मी, यानी we, us, you, he, him, she, her, it, they, them. दोस्तों इन सबको बोला जाता है पर्सनल PRONOUN। ओके, नंबर सेकंड आते हैं पॉजेसिव प्रोनाउंस पर, और पॉजेसिव PRONOUN को बोला जाता है अधिकारवाचक सर्वनाम। तो पॉजेसिव PRONOUN ऐसे PRONOUN होते हैं जो किसी पर्सन के अधिकार को बताते हैं। ओके, तो पॉजेसिव PRONOUN में दोस्तों जैसे mine, ours, yours, his, hers, theirs, one's, इन सबको हम बोलते हैं पॉजेसिव प्रोनाउंस। नेक्स्ट आते हैं नंबर थर्ड पे। नंबर थर्ड है दोस्तों डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउंस। डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउंस को दोस्तों बोला जाता है संकेतवाचक सर्वनाम। संकेतवाचक सर्वनाम में वो चीज़ें आती हैं जो किसी दूसरी चीज़ की ओर इशारा करें, उन्हें बोलते हैं हम डेमोन्स्ट्रेटिव। जैसे दिस, दैट, दीज, दोज, इन सबको बोलते हैं डेमोन्स्ट्रेटिव PRONOUN। अब यहाँ पे आप एक बात समझिए, जैसे मैं आपसे बोलूँ दिस इज माय पेन, तो इसका मतलब क्या हुआ कि मैं इशारा कर रहा हूँ कि ये मेरा पेन है। दैट इज़ योर बुक, तो मैं इशारा कर रहा हूँ कि वो आपकी बुक है। तो इसी तरह से दिस, दैट, दीज, दोज को हम बोलते हैं डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउंस। नंबर फोर्थ में आइए दोस्तों, नंबर फोर्थ है आप लोगों का डिस्ट्रीब्यूटिव प्रोनाउंस। डिस्ट्रीब्यूटिव PRONOUN को बोला जाता है व्यष्टिवाचक सर्वनाम, राइट। इसमें क्या होता है, चीजों को डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है, यानी कि बांटा जाता है। डिस्ट्रीब्यूटिव PRONOUN में हम लोग पढ़ते हैं ईच, ईदर, नीदर, नन को। ओके, नंबर फिफ्थ पे आते हैं रेसिप्रोकल प्रोनाउंस। रेसिप्रोकल प्रोनाउंस को बोला जाता है पारस्परिक संबंधवाचक सर्वनाम। दोस्तों हिंदी इंग्लिश से भी ज़्यादा कई बार टिपिकल हो जाती है। ओके, तो रेसिप्रोकल PRONOUN को रेसिप्रोकल PRONOUN ही एक तरह से माइंड में रखिए, लेकिन हिंदी भी आप लोगों को जानना जरूरी है। तो पारस्परिक संबंधवाचक सर्वनाम। रेसिप्रोकल में दोस्तों दो चीजें आती हैं, एक आता है वर्ड ईच अदर और दूसरा आता है वन अनदर। दोस्तों each other and one another में क्या डिफरेंस होता है, इस पर मैंने आपको video बना दिया है एक, और आप उस video को प्लेलिस्ट से जाकर देख सकते हो कि ईच अदर और वन अनदर में क्या डिफरेंस होता है। दोस्तों नंबर सिक्स्थ है रिफ्लेक्सिव प्रोनाउंस, जिन्हें बोला जाता है निजवाचक सर्वनाम। तो रिफ्लेक्सिव प्रोनाउंस में दोस्तों वो वर्ड आते हैं जिनमें आप लगाते हैं सेल्फ या लगा देते हैं सेल्फ्स, उन्हें बोलते हैं रिफ्लेक्सिव प्रोनाउंस। तो रिफ्लेक्सिव PRONOUN में जैसे myself, ourselves, yourself, yourselves, ध्यान देना your self भी होता है और your selves भी होता है। Next himself, herself, itself, themselves and oneself. दोस्तों एक बात और माइंड में रखना, रिफ्लेक्सिव प्रोनाउंस को ही यूजेस के बेस पर आप बोल सकते हैं एम्फेटिक प्रोनाउंस। ओके, और एम्फेटिक वर्ड का मीन्स होता है दोस्तों जोर देना, किसी चीज पर जोर देना, उसे बोलते हैं हम लोग एम्फेटिक, राइट। नेक्स्ट देखिए नंबर सेवंथ है आप लोगों के लिए इंडेफिनेट प्रोनाउंस। और इंडेफिनेट PRONOUN को हिंदी में बोला जाता है अनिश्चयवाचक सर्वनाम। और इस PRONOUN में हम लोग पढ़ते हैं ऐसी चीज़ों को जो निश्चित नहीं है, जैसे everybody, somebody, anybody, nobody, anyone, someone, okay, no one, everything, something, anything, nothing. इसके apart from all, some, any, both, another, much, few, little, इन सबको दोस्तों हम बोलते हैं इंडेफिनेट प्रोनाउंस। आते हैं नंबर एट्थ पर। नंबर एट्थ है आप लोगों का रिलेटिव प्रोनाउंस। और रिलेटिव PRONOUN को हिंदी में बोलते हैं संबंध वाचक सर्वनाम। जो चीजें संबंध दिखाती हैं उनको बोला जाता है रिलेटिव प्रोनाउंस। रिलेटिव प्रोनाउंस में हम लोगों को पढ़ना होता है who, whom, whose, which, that, इन सबको बोलते हैं रिलेटिव प्रोनाउंस। नेक्स्ट और लास्ट हम लोगों का आता है नंबर नाइन्थ, जिसे बोलते हैं इंटरोगेटिव प्रोनाउंस। और देखिए इंटरोगेटिव प्रोनाउंस में लास्ट में आपको मिलता है क्वेश्चन मार्क। इंटरोगेटिव प्रोनाउंस में हम लोग पढ़ते हैं हु, हुम, हुज, विच को, और लास्ट में सेंटेंस के मिलेगा आपको क्वेश्चन वर्ड। तो ये थे दोस्तों काइंड्स ऑफ PRONOUN। अब आप लोगों से अगर बात करें एग्जाम्स की, तो जैसे डीएमआरसी का एग्जाम हो गया, यूपी टेट का एग्जाम हो गया, टीचिंग से रिलेटेड पीआरटी, डी ट्रिपल एस बी के एग्जाम हो गए, इन सब में एक क्वेश्चन आपके लिए बन जाता है कि किसी भी सेंटेंस को एग्जामिनर देगा और आपसे अंडरलाइन करा के ये पूछ लेगा कि ये कौन सा PartsOfSpeech है। तो ऐसे क्वेश्चंस के लिए जरूरी होता है आप लोगों को पता हो कि ये वर्ड नाउन है, PRONOUN है, एडजेक्टिव है और वर्ब है। इस तरीके से आपको डिटेल में पता होना चाहिए। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ न्यू टॉपिक्स के साथ में। Okay.
Thank you for watching this video and please share, like, comment and subscribe. Okay, अपना ख्याल रखो। जय हिंद।